ऑडी वोबा इतना गौरा में चिकन कौन खीता है बोलो लेकिन बत्ता लोग तो छोड़ेगा नहीं उन लोग को चिकन खाना है तो आज मैं बनाऊंगी मैं या एकदम कम टेल दें के कॉम टेलकों कम मशले हैं द्रक देना हैं चाहक कर तो यह स्थाबघ को हम क्या करेगा ग्राइन्डर में आजिटम नसे बाथ लेगा है अजकाल बाठता कोन है सिल पट्टा में घुर करके ग्राइंड कर लेगा एक मिनिट का बात है एक सेकेंड का बात है ना तो सबको टमटर अभी नहीं डालेगा तो प् alcata पानी प्यादी हो जाएगा आलू को बड़ो बोड़ो करके काटके क्या करेगा ना नौमक पानी में भिगो के रखेगा रखने रेसीपी है चिकेन का तो उसमें बड़ बड़ आलु डालता है हम लोगा बेंगॉली लोग बहुत आलु खाते है और बड़ बड़ आलु खाते है थोड़ा सा तेल बस दो चमास दिखाया ना तेल गरम हो गया गरम होने के बाद गोटा-गोटा आलु ऐसे डाल दो हां चिकेन बड़ने के बाद क्या होँ थोड़ा सा फ्रीज में था शुबह निकाल के रखा था मैरेनेट करके तो डाल दिया नमख रुछ गया था था चला चला के, चला चला के, ठोड़ा थो कॉस लेना पढ़ेगा, हाँ, कॉस नहीं कॉस में से गंदो लगेगा, तो कॉस लिया है, छिकन थोड़ा ही है, आलुई ज्यादा है, तो एक जुन के लिए काफी है, अब जो बाटा मसला है उसको डाल देगा, अब हम लोग ग्रैंड क डाल करके ohhh जो है उसको निकाल लेगा रख्णने तक और गरम पानी डाल देगा तोड़ा झालतोर और सिटी डेने के बाद यब खुला देखो कितना जोल आलू ळालू जोल हीद केन जोल नहीं जोल, पतला जोल, इसमें ध्वनिया पत्र डालेगा तो आरो सुन्दुर लगेगा, उसको फिर डाल दिया, देखो, यह होता है, हम लोग का, बेंगली स्टाइल, आलू चिकेन जोल, पतला जोल, जो गौर्मी के दिन आता है, हम लोग ऐसा ही खाता है, देखो, जदा मसाला नह नहीं खाता है, बंगली है न, मसाला नहीं खाता है, हम तो इसमें देखो, कुछ भी नहीं डाला है, बस प्याज अधरक लशुन टमाटर, और थोड़ा सा गुजराती लॉंग ये, चो दारचिनी, हम नमाखली होल, उतो दिन आहीं पड़ेगा न, यह रेशिपी तुमको अ हिंद बंगली लेंग्वेज, मैं तो हिंदी खूब बोल लेती हूँ, पर मुझे ये हिंद बंगली बोलना अच्छा लगता है, टेंक यू